नमस्कार मैं हूँ रश्मिकरन और आप देख रहे हैं इंडिया टाइम 24 निउस कहते हैं भगवान हर जगे नहीं हो सकते और जहां नहीं हो सकते वहां के लिए उन्होंने मा बनाई है बच्चा पैदा करना जीवन चक्र चलाना मा की प्रविर्ती है मा बन कर बच्चे को जनम दे कर जन्नी कहला कर एक महिला का जीवन सफल हो जाता है वहीं कुछ महिलाएं ऐसी होती है जिने मा बनने का सुख नसीब भी नहीं होता है लेकिन इन में से कुछ ऐसी भी महिलाएं हैं जिनके साथ देर सही सही लेकिन उन्हें मा बनने का सुख जरूर मिलता है बच्चा पैदा करने की सही उम्र 23 से लेकर 32 साल तक मानी गई है लेकिन आज जब तमाम महिलाय नौकरी पेशा है इस उम्र में बच्चा पैदा करने के बारे में नहीं सोचती है जातर महिलाय 35 से 40 के उम्र में मा बनना पसंद करती है क्योंकि इसके बाद प्रेग्नेंसी में कई तरह की दिक्तते आती हैं डॉक्टर भी सही समय पर पहरे बच्चे पैदा करने की सला देते हैं लेकिन कई बार आपने सुना होगा कि 50 की उम्र के बाद भी महिलाय मा बनती है लेकिन ये बात उतनी नहीं चौकाती है जितना ये बात चौकाती है कि 70 साल की उम्र में कोई महिला एक नहीं बल्की जुड़वा बच्चे को जनम देती है जी हाँ आपको बता दे कि युगांडा से एक दिल्चस्प खबर आई है जहां एक 70 साल की महिला ने जुड़वा बच्चों को जनम दिया है लेकिन इस उम्र में ये संभव कैसे हुआ ये सवाल मन में जरूर उठता है लेकिन ये पूरी कहानी किसी चमतकार से कम नहीं है बता दे कि युगांडा की राजदानी कपाला के एक अस्पताल में एक 70 साल की महिला ने सिजीरियन के जरिये एक लड़का और एक लड़की को जनम दिया इस उम्र में जुड़वा बच्चों को जनम देना एक चमकार से कम नहीं माना जा रहा है 70 साल की सफीना ने IVF के जरिये दो बच्चों को जनम दिया हलाकि ये साफ नहीं हुआ है कि उन्होंने डोनर एक का इस्तिमाल किया है या उनके खुद का एक है जो उन्होंने कम उम्र में फ्रिस कराया था महिला अस्पिताल इंटरनेशनल और फर्टिलिटी सेंटर के करमचारियों ने IVF को चिर्कित से सफलता बताया उन्होंने कहा कि 45 और 55 साल की उम्र में महिला मेनपॉस से गुजरती है वो प्रेजनन की शमता खो देती है लेकिन मेडिकल एडवांस होनी की वज़े से उनके लिए बच्चे को जनम नेना संभव बना दिया यूगांडा के डेली मॉनिटर अखबार से बाच्चित में महिला ने बताया कि उनकी प्रग्नेंसी काफी कठिन थी क्योंकि जब उनके पार्टनर को ये पता चला कि उनके जुड़वा बच्चे होने वाले है तो उन्होंने उनका साथ छोड़ दिया नामुक वया की तीन वर्षों से ये दूसरी डिलीवरी है इससे पहले 2020 में उन्होंने एक बच्ची को जनम दिया था उन्होंने कहा कि नी संतान होने का मज़ाक उड़ाय जाता था इसकी वज़ा से उन्होंने दूसरा बच्चा पैदा करने का फैसला लिया सफीना ने बताया कि उसके पहले पती 1992 में उनकी मौत हो गए थी जिस कारण में बच्चा पैदा किये बिना ही रह गए इसके बाद उन्हें हमसफर नहीं मिला और ना ही उन्होंने इसकी कोशिश की अब अचालक उनके जिन्दगी में एक शक्स आया और उनके दिल में फिर से मा बनने की इक्छा जागी लेकिन उम्र जादा होने के कारण वो डरी हुई थी फिर भी उन्होंने डॉक्टर से संपर किया तो IVF के बारे में पता चला उन्होंने रिस्क लेते हुए ट्रीटमेंट कराने की सहमती जताई डॉक्टरों ने भी सहयोक्या और प्रेगनेंसी शुरू हुई जो डॉक्टर और नर्सों के कारण आखिर तक बिना किसी समस्य के पूरी होगे लेकिन अफसोस की बात बच्चों को जनम देने पर बॉर्फरेंड मिलने तक उनसे नहीं आये सफीना ने कहा कि शायद वो इस बात से खुश नहीं है कि उसने जुड़वा बच्चों को जनम दिया क्योंकि वो जानता था कि उसके गर में एक से ज्यादा बच्चे हैं और वो उसके जिम्मेदारी उठाने में समर्थ नहीं अभी लेंगे एक चोटा सब्रेक और ब्रेक के बाद वापस लोटेंगे दूसरी खबर पर भगत चंद्रा हॉस्पिटल विश्व की सभी आधुनिक और बुनियादी सुविधाओं से परिपूर्ण एक वर्ल्ड क्लास मल्टी स्पेशालिटी हॉस्पिटल महावीर इंकलेव पालम डावडी रोड पर स्थित सौथ वेस्ट दिल्ली का एक मात्र मल्टी स्पेशालिटी हॉस्पिटल जहां 24 घंटे आपकी सेवा में उपलब्ध हैं वेल क्वालिफाइड डॉक्टर्स और हेल्पिंग स्टाफ डॉक्टर सी एम भगत द्वारा स्थापित भगत चंद्रा हॉस्पिटल आपकी सेहत का ख्याल रखना ही इसकी प्रात्मिक्ता है वो भी अफोर्डिबुल रेट्स में ब्रेक के बाद आपका स्वागत है चार महीने एक हफ्ते बाद अंजू पाकिस्तान से लोट कर भारत आ गई वही अंजू जो इसी साल 21 जुलाई को अपने पती और घरवालों को बताए बगया चुपके से राजिस्थान की भिवाडी से पाकिस्तान चली गई थी लेकिन 29 नवंबर की शाम को जैसे ही अंजू ने अटारी वागा बॉर्डर से भारत में एंट्री ली मीडिया वालों ने उसे घे लिया अंजु ने भी सिर में दर्द होने की बात कहकर तो कभी बाद में बात करने की दलील देकर मीडिया के सवालों से बचने की कोशिश की लेकिन इसके साथ ही वो सवाल जस के तस रह गया कि आखिर पाकिस्तान जाकर अपने प्रेमी से शादी रचाने वाली अंजु अचानक भारत लौट कर क्यों आ गए मीडिया की सवालों पर अंजु ने चाहे जो भी जवाब दिया हो लेकिन पंजाब पुलिस से लेकर भारतिय इंटेलिजेंस एजेंसियों की पूछताच में अंजु को अपने भारत लौटने का मकसद बताना ही पड़ा सूत्रों की माने तो अंजु ने पूछताच के दौरान कहा कि वो भारत में रह रहे अपने बच्चों से बात करने और उन्हें समझाने के खाते राई हैं वो अपने बच्चों को बहुत ज्यादा मिस कर रही थी और उनसे मिलना चाहती थी अंजु का कहना है कि वो अपने बच्चों को समझाएंगी अगर वो चाहे तो उसके साथ वापस पाकिस्तान जा सकते हैं और अगर बच्चे इस बात के लिए तयार नहीं होते हैं तो वो उन पर किसी प्रकार का जोर नहीं डालेंगी अंजु के भारत आने की खबर मिलने पर जब मीडिया ने अंजु के पती और पिता से बाच्चित की तो दोनों ने ही अंजु से सारे रिष्टे नाते खतम हो जाने की बात कई और कहा कि उनके घर के दर्वाजे अंजू के लिए हमेशा हमेशा के लिए बंध हो चुके हैं सूत्रों की माने तो अंजू ने भारती एजेंसियों की पूछताच में यहां लोटने का एक मकसद अपने पती अर्विन से तलाक लेने का उभी बताया है ऐसे में उसका अपने पती के घर जाना और अपने बच्चों से मिल पाना फिलाल मुश्किल लगता है अंजू ने कहा है कि अर्विन ने उसे लेकर यहां उसके पीछे काफी सारी जूठी सची बाते कहीं है वो इसका परदाफाश करना चाहती है और वो सही समय आने पर सभी को अर्विन के सच के बारे में बताएंगे और उससे तलाक भी लेंगी ऐसे में फिलाल अंजू के सामने सबसे बड़ा सवाल यही उठता है कि आखिर वो भारत में कहां रहेंगी क्योंकि फिलाल ना तो उनके पिता अंजू को सुविकार करने के लिए त्यार है और ना ही उनके पती पाकिस्तान में चार महिने से ज्यादा का वक्त गुजारने के बाद अंजू अचानक से भारत तो लोट आए लेकिन अब आगे अंजु का क्या प्लान है क्या वो फिलहाल भारत में रहेंगी और अपने पाकिस्तानी शोहर नरसुला को भी यहां बुलाएंगी या फिर वो भारत से वापस पाकिस्तान लौट जाएंगी और साथ में अपने बच्चों को भी लेकर जाएंगी तो खुद अंजू ने भी ऐसे तमाम सवालों पर बेशक अपने मूँ को सी रखा है लेकिन देखना ये है कि अब अंजू का अगला प्लान क्या है इस खबर में फिलाल इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने लिए हमार साथ और देखते रिए इंडिया काइम 24 न्यूज खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन